डोनेट कार्ट और वोईस अफ स्लम जुड़कर दिल्ली और नॉड़ा के स्लम्स में गरीबों को फ्री ओक्सिजन सप्लाइज प्रोवाइट करने का प्रयास कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ट पे अभी डोनेट करें। इन गरीब परिवारों का सहारा बनी। वीबो वाइवन एस को भारत में पिछले साल नवंबर में 7,990 रुपए की शुरुवाती कीमत पर लॉंच किया गया था। ये कीमत फोन के 2GB प्लस 32GB वेरियंट के लिए थी। अब एक्स्क्लूजिव ओफर के तहट कंपनी हैंड सेट पर इंप्रेसिव डिसकाउंट और डियल्स दे रही है। इस नए ओफर के तहट नए Vivo Y1S पर 799 रुपए की सीधे चूट दी जा रही है। ऐसे में ग्राहक इसे 7,191 रुपए में खरीद पाएंगे। साथ ही ग्राहक इस नए ओफर के साथ 4,550 रुपए के बेनिफिट का भी फाइदा उठा सकेंगे। ये नया ओफर सभी पुराने और नए जियो ग्राहकों के लिए लागू होगा। इस ओफर का फाइदा उठाने के लिए ग्राहकों को किसी जियो सिम कार्ड को कम से कम 30 महीने तक बतौर प्राइमरी सिम इस्तेमाल करना होगा। आपको बता दे 4,550 रुपए का फाइदा ग्राहकों को जियो वाउच्चिस के तौर पर मिलेगा। Amazon इंडिया ने अपनी वेबसाइट और आप में एक पीचर्ड आर्टिकल सेक्शन को एड किया है। फिलहाल कमपनी इसकी टेस्टिंग कर रही है। इससे रीडर्स मुक्त में आर्टिकल पढ़ सकते हैं। इस नए सेक्शन को Amazon ने अपनी वेबसाइट और आप पर आड किया है। इसमें कई काटिगरी जैसे एक्स्क्लूजिव, स्पोर्ट्स, आउटो, इंटर्टेन्मेंट और पॉलिटिक्स शामिल है। कंपनी के मुताबिक इन सेक्शन में रीडर्स को कई पब्लिकेशन के आर्टिकल्स एक ही जगा पर मिलेंगे। इन में से कुछ आर्टिकल आमजान पर एक्स्क्लूजिव रूप में उपलब्ध है। कुछ Kindle यूजर्स को इन पीचर्ड आर्टिकल्स के बारे में बताया जा रहा है। अमजान की वेबसाइट या अब पर पीचर्ड आर्टिकल्स सेक्शन को देख पाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन featured articles लिखकर manual तरीके से search किया जा सकता है इस section में users को जो category दिखाई देंगे उनमें exclusive articles, entertainment, politics, governance, sports, business, finance, health and fitness, society and lifestyle, books, food, fiction, current affairs, travel और auto शामिल है Realme X7 Max 5G को भारत में 31 मई को launch किया जाएगा इस upcoming phone के लिए company लगाता नए नए टीजर्स जारी कर रही है टीजर्स के जरीए company ने इस phone के काफी सारे features की जानकारी दी है company ने confirm किया है कि ये phone Media Tech Dimensity 1200 processor के साथ आएगा company पहले smartphone को 4 मई को launch करने वाली थी हना कि देश में कोरोना से पैदा हुई हालातों के जलते event को आगे बढ़ाने का फैसला लिया गया था एक टिप्टर से हाली में ये जानकारी मिली थी कि इस phone की कीमत 25 से 30,000 के बीच रखी जा सकती है कहा जा रहा है कि भारत में phone के 8 GB और 128 GB वेरियन की कीमत 27,999 रुपए और 12 GB और 256 GB वेरियन की कीमत 30,999 रुपए रखी जाएगी उमीद की जा रही है कि ये phone चीन में सेल में उपलब Realme GT Nio का ही रिब्रैंडड वर्जिन होगा न्यूस तक ब्योरो